वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, यहाँ पर हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हैं उत्तर प्रदेश पीसीएस में पूछे गए उन सबको कवर अप कर रहे हैं। अब जो आपका आने वाला एग्जाम है आरओ का या फिर जो आपका बीईओ का एग्जाम होगा उस सबके पॉइंट ऑफ व्यू से, या फिर आने वाले समय में जब 2024 में आप देंगे उत्तर प्रदेश पीसीएस तो उस सबके पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो पूरी सीरीज़ है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ मैं आप लोगों को यहाँ पर ज़रूर सजेस्ट करूँगा कि जो हमारे पेड ग्रुप्स हैं study for civil services के, उसमें अगर आप ज्वाइन कर लेंगे तो ये सारे पीडीएफ आपके पास होंगे। वीडियो के थ्रू आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं और मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करने के लिए आपके पास पीडीएफ होना बेहद ज़रूरी है, ठीक है। तो इसके लिए आपको सिंपली 8564880530 इस नंबर पर कॉल करना है, या फिर आप 7523864455 इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, या फिर 9696066089 पर। Gyan sir से अगर आप कॉल या फिर WhatsApp के माध्यम से संपर्क करना चाहते हैं, सॉरी WhatsApp के माध्यम से केवल, तो फिर आप 7838692618 इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। सो अभी देखिए हिस्ट्री को हमने स्टार्ट करा है, इसके साथ ही अभी ज्योग्राफी वाला वीडियो भी आज ही आपको देखने को मिलेगा, उसको भी ज़रूर देखिएगा, पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया जाएगा वहाँ पर एक एक चीज़ को। सो आज जो है हम हिस्ट्री वाले पोर्शन पर अपने आगे बढ़ते हैं। तीसरा ये वीडियो है, प्रीवियस वीडियोज़ को देखने के लिए प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पर आपको प्रीवियस वीडियोज़ देखने को मिलेंगे। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने इस वीडियो को। दोस्तों अभी तक हमने 20 क्वेश्चंस कवर अप करे हैं। आज जो है हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर पूछा गया है हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है। अब अगर आप देखेंगे तो भैया हड़प्पा के जो सभ्यता थी उसमें जो कुछ भी मिला है, जो भी अवशेष उसके मिले और जो भी वहाँ पर जो लिखाई या फिर जो आप कहिए तो अलग अलग चीज़ों पर जो आकृतियाँ बनी हुई हैं उसको अभी तक रीड नहीं करा जा सका है, ठीक है। रीड नहीं कर पाए हैं, इसका मतलब क्या है, शिलालेखों को आप पढ़ नहीं सकते, पॉसिबल ही नहीं है। पक्की मिट्टी की जो मुहरें हैं उस पर अंकित लेख, उसको तो आप पढ़ ही नहीं सकते, ठीक है। तो ये दो तो होने से रहे, जब ये दो नहीं होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि ऑप्शन डी भी नहीं होगा। अब सिर्फ एक चीज़ बची कि जो आपका पुरातात्विक खुदाई है, सिर्फ उसी से हमें हड़प्पा की संस्कृति की जानकारी प्राप्त होती है। अब अगर आप बात करेंगे खुदाई की, तो अगर आप देखेंगे तो मोहनजोदड़ो में वहाँ पर एक विशाल अन्नागार मिला, एक स्नानागार मिला, एक डांसिंग गर्ल की मूर्ति मिली। ऐसे ही मतलब हड़प्पा के अलावा दूसरी जो साइट थी वहाँ पर जुते हुए खेत मिले हैं, चावल और ये सब मतलब अनाज की वहाँ पर अवशेष मिले। तो इस सबसे पता क्या चलता है, इस सबसे एक पूरा एक थ्योरी बनाई गई है, एक पिक्चर क्रिएट करी गई है हिस्टोरियंस के द्वारा कि इस इस तरीके से वहाँ पर चीज़ें हुई होंगी। सब कुछ किसके बेस पर है, जो कि वहाँ से एविडेंसेस मिले, जो पुरातत्व खुदाई हुई, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अब जस्ट अ सेकेंड हम्म। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है जिसमें आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता पर प्रकाश डालता है। अब ये शिलालेख, जैसा अभी हमने बात करी कि भाई जो भी वहाँ पर लेख मिले हैं या फिर जो भी लेख क्या जो कि आकृतियाँ मिली हैं उनको पढ़ा नहीं जा पाया तो पॉसिबल ही नहीं है आप कुछ उसके बारे में उनके लेख से समझ पाएँ। सिर्फ पुरातात्विक संबंध खुदाई जो है इसी से पता चला है, ना ही जो बर्तनों की मुहरों पर लिखावट है इससे भी कोई मतलब नहीं, धार्मिक ग्रंथ से भी मतलब नहीं। तो आंसर क्या होगा, जो ये जो एक्सकवेशन यानी कि जो खनन करा गया, जो खुदाई हुई, उसमें जो चीज़ें मिली हैं उसके बेस पर सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जानकारी प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि ये जो यहाँ पर बात हो रही है कि पूजा या फिर मूर्ति पूजा, इसका आरंभ जो है कब से हुआ। सो देखिए मूर्ति पूजा की बात करें तो इसका आरंभ जो आर्यकाल है, आर्यकाल से पूर्व का माना जाता है, ठीक है, मतलब आर्यकाल से पहले भी जो है मूर्ति पूजा होती थी। सैंधव सभ्यता की अगर आप बात करोगे तो उसमें भी मूर्ति पूजा प्रचलित थी। कैसे, अगर आप वहाँ पर देखोगे तो आपने ये पढ़ा भी होगा आपने कि जो मातृ शक्ति थी उसकी पूजा वहाँ पर करी जाती थी, ठीक है, उनकी मृण मूर्तियाँ यानी कि मिट्टी की मूर्तियाँ वहाँ पर मिली हैं और कुछ मुहरें।
आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, आप बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें study material रहेगा, टेस्ट सीरीज़ रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
उस पर भी मुहरों पर भी आकृति बनी हुई है, भगवान शिव की तरीके की योगी की वहाँ पर आकृति मिली है। तो इसका मतलब क्या है कि मूर्ति पूजा जो है ये आर्यों से पूर्व की है, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा कि आर्यों से पहले भी मूर्ति पूजा प्रचलन में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अब ये जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, यहाँ पर आपको ये साइट दे रखी है और आपसे पूछा गया है कि यहाँ पर जो कौन सी साइट है किससे रिलेटेड है, नीचे कूट भी इसका दिया हुआ है। सो अगर हड़प्पा, लोथल, कालीबंगा या फिर मोहनजोदड़ो की बात करें, सबसे पहले हम मोहनजोदड़ो की बात करते हैं। इसके बारे में आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि मोहनजोदड़ो में एक डांसिंग गर्ल की मूर्ति मिली है, ठीक है।
तो ऑब्वियस सी बात है, सबसे पहले आप इसी को मैच कराओगे। कालीबंगा से यहाँ से मिला है एक जुता हुआ खेत, ये दो चीज़ें तो एकदम सही है। इसके बाद लोथल की अगर आप बात करोगे तो यहाँ से डॉकयार्ड मिला है, ठीक है, मतलब गोदीबाड़ा या फिर डॉकयार्ड। जबकि हड़प्पा की बात करें तो अकेला यही बचता है, तो शवाधान आर थर्टी सेवन ये कहाँ से मिला आपका, हड़प्पा से। तो इस तरीके से आप देखोगे तो यहाँ पर हमारा ए वन के साथ मैच होगा, बी टू के साथ में होगा, सी आपका फोर के साथ में और डी आपका थ्री के साथ में, यानी कि वन टू फोर थ्री, ठीक है, बारह तैतालीस ये इसका कूट रहेगा या फिर कोड रहेगा बारह तैतालीस, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो यहाँ पर हमारा सही आंसर आएगा, ठीक है। चलो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। ये वाले क्वेश्चन जो होते हैं ना जिसके अंदर यहाँ पर ये मैच कराने वाला होता है, ये काफ़ी ईजी हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर आपको एक पता है, अगर इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कोड नहीं दिया हुआ है, उस केस में आप इसको ईजिली सॉल्व कर पाते हैं। अदर में कम से कम प्रोबेबिलिटी तो बढ़ जाती है आपके सही क्वेश्चन मतलब सही आंसर को ऑप्ट करने की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जुता हुआ खेत, इसकी खोज कहाँ पर की गई? तो अभी हमने देखा कालीबंगा। अच्छा, कमेंट सेक्शन में अब मैं आपसे लोगों से ये क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि अगर हम मोहनजोदड़ो की बात करें, कालीबंगा की बात करें, हड़प्पा की बात करें या फिर लोथल की बात करें, तो इनको कौन-कौन से ईयर में खोजा गया? सबसे पहली चीज़ तो आपको यही बतानी है। दूसरा ये बताना है कि इनके जो खोजकर्ता थे ये कौन-कौन थे, ये कमेंट सेक्शन में आप लोगों से एक्सपेक्टेड है कि आप लोग बताएंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर भी आपको दो सूची दे रखी है, एक तरफ आपको ये हड़प्पा की साइट दे रखी है और दूसरी तरफ उस रिवर को दिया हुआ है, जो रिवर जो है जिसके किनारे ये सब जो स्थल थे हड़प्पा के, जो साइट थी, ये वहाँ पर डेवलप हुई। हड़प्पा, कालीबंगा, लोथल, रोपड़। सबसे पहले अगर हड़प्पा की बात करें तो मुझे लगता है आप सबको बहुत अच्छे से पता है, हड़प्पा ये जो पूरी यहाँ पर विकसित हुई है ये स्थल, ये रावी रिवर के किनारे है। अच्छा, हड़प्पा कहाँ पर है, हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, जरा कमेंट सेक्शन में बताना आप लोग, ठीक है। कालीबंगा की बात करें, कालीबंगा कहाँ पर, घग्गर रिवर। लोथल की बात करें तो लोथल भोगवा, लोथल के लिए इस तरीके से भी याद, याद रख सकते हो आप कि लो भोग लो, ठीक है। लो भोग लो का मतलब क्या हो गया, लो भोगो अपने कर्म, कहते हैं ना कि भैया जैसे कर्म करें वैसा आपको फल मिलेगा, वैसा ही आपका आगे फ्यूचर होगा। तो लोगो लो भोग लो अपने कर्म, इस तरीके से आप लोथल और भोगवा को याद रख सकते हैं, कभी भूलोगे भी नहीं, ठीक है। रोपड़ की बात करें, अब रोपड़ ही बचा है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सतलज। तो हमारा कूट क्या होगा, कूट होगा थ्री टू वन फोर, यानी कि बत्तीस चौदह, ये यहाँ पर हमारा कूट होगा। सो आंसर में देखें तो ऑप्शन ए जो होगा वो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा, थर्टी टू वन फोर। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अब इस क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि सैंधव सभ्यता का महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ? मोहनजोदड़ो से, हड़प्पा से, लोथल से या फिर कालीबंगा से? इसको बिल्कुल स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो मोहनजोदड़ो से, और मुझे लगता है आप में से सबको ये पता होगा। बट यार इसकी डायमेंशन क्या है? डायमेंशन का मतलब लंबाई, चौड़ाई, गहराई, ये ज़रा कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है? ये चीज़ आप लोगों को बतानी है कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करें। यहाँ पर पूछा गया है आपसे सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में कि सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में निम्न में से कौन सा कथन जो है वो असत्य है। पहला, नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी। तो जैसा हमने बात कराई कि जब पहला इससे पहले वाला लेक्चर था उसमें हमने यही बात करी थी कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी वो कैसी थी, आपकी अर्बन कल्चर था वहाँ पे, मतलब शहरीकरण वाला था, शहरों की तरह पूरी व्यवस्था थी, ड्रेनेज सिस्टम था प्रॉपर, व्यापार भी उसी तरीके से होता था। तो इसका मतलब ये पहला जो स्टेटमेंट है वो तो यहाँ पर सही है, ठीक है। हमें असत्य को ढूंढना है। दूसरे स्टेटमेंट की बात करें कि व्यापार और वाणिज्य जो था वो उन्नत दशा में था, यानी कि ये वाली बात भी सही है, अभी हमने इसके बारे में चर्चा करी है। इसके बाद मातृ देवी की उपासना की जाती थी, ये भी अभी हमने स्टार्टिंग में देखा था कि मातृ देवी की जो है वहाँ पे मूर्तियाँ वगैरह मिली है, पशुपति की मूर्तियाँ मिली हैं, और उसी से ही पता चलता है कि भाई हड़प्पा के लोग जो थे वो मूर्ति पूजा करते थे। अब इसी तरीके से हमने बोला था कि भाई ये जो है पूर्व आर्यन है, कि आर्य से पूर्व की जो सभ्यता थी तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें होती थी, ठीक है, मूर्ति पूजा होती थी। तो ये तीन स्टेटमेंट सही हो गए। हमको ढूंढना है असत्य, तो भैया लोहे से ये लोग परिचित नहीं थे। अगर ये लोग लोहे से परिचित होते तो ये बहुत तेज़ी से विकास करते हुए आगे बढ़ते, क्योंकि जितने जंगल इनके रास्ते में पड़ते उसको काटते छाटते जाते और जानवरों को मारने में काफ़ी उसका इस्तेमाल कर सकते थे और काफ़ी सारी चीज़ें ये लोग कर सकते थे अगर लोहे से परिचित होते। जो आने वाले टाइम में, मतलब इनके बाद जो सिविलाइजेशन विकसित हुआ गंगा घाटी के आसपास, तो वो यही सब चीज़ें उनके पास बहुत तेज़ी से मिली कि जो लोहा वगैरह उस सबसे परिचित हुए, तो उसके बाद जो है धीरे धीरे वो और तेज़ी से डेवलपमेंट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि कौन सा है जो कि सुमेलित नहीं है। अब इसमें आपको चार साइट दे रखी हैं और यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि कौन सा है जो कि सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहले अगर हम बात करें आलमगीरपुर की, तो आलमगीरपुर के बारे में दिया हुआ है क्या कि ये उत्तर प्रदेश में है, लोथल गुजरात में है, कालीबंगा हरियाणा, रोपड़ पंजाब। सो इसकी हम बात करें तो इसमें आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में है, सही बात है। ये जो साइट है लोथल जो साइट है वो गुजरात की है, सही है। रोपड़ ये पंजाब की साइट है, ये भी सही है। बट अगर हम बात करते हैं कालीबंगा हरियाणा, ये यहाँ पर गलत है, क्योंकि अगर आप कालीबंगा की बात करोगे तो पहली बात तो इसके बारे में जो फैक्ट हैं वो आपको याद होने चाहिए कि अमलानंद घोष, इन्होंने इसकी, इस साइट की खोज करी थी। कब खोज करी थी? 1951, यानी कि 1950 में संविधान लागू हुआ है और उन्नीस सौ इक्यावन में कालीबंगा की खोज करी गई, ठीक है। अब ये मैंने इसलिए आपको बताया कि ताकि आपको याद रहे, अगली बार जब भी आप सोचोगे ना कालीबंगा की खोज कब करी तो आपको याद आएगा भैया हिंदुस्तान का जो संविधान था वो लागू हुआ था 1950 में, उसके अगले ही साल जो है इसकी खोज करी थी। कभी भी आप कोई ईयर याद करो तो ये कोशिश करना किसी ना किसी मेजर इवेंट से जो आप कभी भूलो नहीं, उसको आप उससे अटैच कर लो, तब आपको ये सारी चीज़ें याद रहेंगी, आपको ईयर कभी फिर आप भूलोगे नहीं, ठीक है। इस तरीके से याद कर सकते हो। अच्छा, यहाँ पर तीसरी बात स्टेट की बात करें तो राजस्थान वो स्टेट है जहाँ पर ये साइट है, ठीक है। चलो इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, और ये आज के सेशन का आखिरी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में आप देख रहे हो यहाँ पर दो सूचियाँ दे रखी हैं और आपसे यहाँ पर बोला गया है कि कौन सा जो है यहाँ पर, एक सेकंड रुकना है जरा, कूट इसके अंदर दिया होगा शायद, हाँ कूट दिया है, कूट की सहायता से आपको इसका मिलान कराना है। तो मांडा, दाइमाबाद, कालीबंगा और राखीगढ़ी। तो अभी हमने देखो सबसे पहले कालीबंगा देखा है, ठीक है। तो कालीबंगा कहाँ पर है? राजस्थान में, आपने तुरंत मैच करा दिया। इसके बाद दाइमाबाद के बारे में आपको पता होगा महाराष्ट्र में लोकेटेड है। मांडा की बात करोगे तो जम्मू कश्मीर में है। राखीगढ़ी की बात करोगे तो हरियाणा में है। तो इस तरीके से ये इसका मैच हो जाएगा, यानी कि जो हमारा कोड होना चाहिए वो क्या होगा आपका थ्री फोर वन टू, ठीक है, यानी कि थर्टी फोर ट्वेल्व ये इसका कोड होगा, यानी कि आपका ऑप्शन सी जो होगा वो यहाँ पर सही होगा, ठीक है। चलो फिर इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। कैसा ये सेशन लगा कमेंट सेक्शन में बताना, कितना कुछ आपको आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा ये भी बताना, और बाकी कमेंट सेक्शन में अपना एक्सपीरियंस जरूर यहाँ पर शेयर करना, और जो भी क्वेश्चंस मैंने आपसे पूछे उन क्वेश्चंस का रिप्लाई जरूर करना। नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें स्टार्टिंग में आप लोगों के नाम से ही करूँगा कि सबसे पहले किसने आंसर करा है और किसने सारे क्वेश्चंस के आंसर करे, ठीक है। चलो फिर बाय बाय।